नमस्कार स्वागत हैं अपका वीकी नियूस पे एक पुलिस वाला अगर हीरो बने तो अच्छा लगता है खतरनाक अपराधियों को धर्दबोचे तो वावाही होती है पर खाकी वाले अगर गुंडे बन जाएं तो पूरे परशासन का मुँख कलंकित हो जाता है परदेश में थूतू होती है और यहां तो पुलिस कर्मी ने गंपर का रूप धारन कर लिया अपना रॉब जमाने के लिए और खाकी का जोड दिखाने के लिए पुलिस सदिकारे गंपर तो बन गया पर उसे नहीं मालूम था कि जय और वीरू की तरह शोशल मीडिया उसके पीछे है दरसल लॉगडाउन के समय में कई ऐसे पुलिस कर्मियों के तस्वीरे सामने आई जब वो फिल्मी डायलोग सुना रहे थे इस तरह के परदेशन ने लोगों का दिल जीत लिया शोशल मीडिया पर खुब वावा ही हुई अब हीरो के डायलोग तो ठीक थे पर ये साहब तो गबबर ही बन बैठे और हेकड़ी जाड़ते वे डायलोग भी सुना दिया क्या सोचा था कि जंता खुश होगी शाबाशी देगी पर यहां तो उल्टा हो गया अब तो साहब के इज़्जत का सवाल है लगता है अधिकारी साहब का सोचल मीडिया से बहुत यारा आना है लगता है किसी ने वीडियो बना ली और शेयर कर दी और अब उनकी वीडियो धन्नों की तरह भागने लगी पर इस बार इज़त नहीं बची बलकि उतर गई सोशल मीडिया पर ये वीडियो बड़ी तेजी से वायरल हुआ और पुलिस अदिकारे को फेमस कर दिया अब लोहा घरम था तो आलादिकारियों ने भी हतोडा मारी दिया दरसर जाबुआ वे कल्यानपूरा पुलिस इस्टेशन के प्रभारी केर डांगी का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो गबबर का डायलोग मारते हैं और कहते हैं कल्यानपूरा में 50-50 किलो मीटर की दूरी पर जब पच्चारोपा है तो मा कहते है चुबोजा बीटर ने डांगी आ जाए रहा है और शायद आला अधिकारियों ने भी सोचा कि इसकी सजा मिलेगी बराबर मिलेगी वीडियो वायल हुआ तो वरिष्ट अधिकारियों ने इस पर संग्यान लिया और वो इससे खासे नराज हैं वीडियो बारिल होने के बाद पुलिस के कारेशाली पर भी सवाल उठने लगे ये वज़ा है कि जाबुआ के एसपी आनंद सिंग ने केल डांगी को कारण बताओ नोटेस जारी कर दिया है अब अगर केल डांगी ने एक और डायलोग सुना दिया कि करें मुसीबत बढ़ सकती है फिलाल आपको ये वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं तब तक बने रहें वीकी न्यूस के साथ नमस्कार